हे फैमिली, कैसे आप सब? मैं रश्मि स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल states flavor पर। गाइस, आज एक सिंपल से रेसिपी हम बनाएंगे जिसके नाम है mint potato. बहुत ही अच्छी से रेसिपी है और उसकी टेस्ट है ना बहुत गजब की। अगर आप बिगिनर्स हो या फिर बैचलर जो घर से बाहर रहते हो तो ये रेसिपी आपके लिए, एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना, देखना आप इसकी फ़ैन बन जाओगे। तो चलिए फिर देखते हैं ये सिंपल सी रेसिपी कैसे बनता है। अगर आज की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बिल्कुल भी ना भूलें। mint potato बनाने के लिए मैं यहाँ पे चार medium size आलू ली थी और उसको उबाल के ना इसे छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। आलू को ना हमें ज़्यादा नहीं उबालना है, नहीं तो ये बिल्कुल भरता जैसा बन जाएगा ना, तो बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। तो ट्राई करें आलू को ना थोड़ा सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक ही बॉईल करें। aloo poodina बना रहा है, पुदीना पत्ता तो बनता है, तो कटोरी भर के मैंने पुदीना पत्ता लिया है, इसे अच्छे से साफ़ करके बारीक कट के रखी हूँ। और ये हमारी दो बड़े चम्मच kasrumethi है। kasrumethi पक्का लेना क्योंकि ये सब्जी की जो flavor है ना इसे बिल्कुल अच्छे से एनहांस करता है। और ये अदरक लहसुन जो है इसे मैंने बारीक कटी हुई रखी हूँ, या रफली चॉप करके ले लेना। और ये दो बड़े चम्मच ज़ीरा है, जो स्पाइसेस है वो भी थोड़ा सा देख लेते हैं। एक बड़े चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच garam masala, एक चम्मच हल्दी पाउडर, ये एक चम्मच हमारे लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार एक चम्मच नमक है। और मेरी पसंद है और आप भी ज़रूर लिया करें हींग, हींग से अच्छा flavor आता है। मैं गैस पे कढ़ाई रख दी है, ये गर्म भी होने लग गया है, तो दो से तीन चम्मच करीब तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने के लिए देते हैं। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे ज़ीरा और जो हमने हींग लिए थे हींग दोनों को डालेंगे और दोनों को ना अच्छे से चटकने देते हैं, ज़ीरा को खास करके एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से भुनने के लिए छोड़ते हैं। ज़ीरा ना हमारे अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें आलू को ऐड करेंगे और अच्छे से आलू को ना जीरा के साथ टॉस करने देते हैं। अच्छे से मिक्स करते हैं और थोड़ी सी एक दो मिनट फ्राई करेंगे अच्छे से। आलू ना हमारे कलर चेंज करने लग गया है। अब ना हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट जो है उसको ऐड करेंगे। मैं सेंटर पे डाल रही हूँ ताकि इसको थोड़ा सा फ्राई कर सकूँ, ताकि इसकी जो कच्चा वाला flavor है ना वो थोड़ा सा हट जाए। ये देखिए हमारे अदरक लहसुन जो है अच्छे से फ्राई हो गया है। मैं एक बार सारी चीज़ को मिक्स कर लेती हूँ सही से, फिर जो हमारे पास स्पाइसेस है वो सारी चीज़ हम ऐड कर लेंगे एक साथ। मसाले को ऐड करने के बाद मैं एक बार मिक्स कर लेती हूँ ताकि जो मसाले हैं ना अच्छे से आलू के साथ कोटिंग हो जाए और मसाले की भी कच्चा वाले flavor ना रहे, अच्छे से मिक्स कर देते हैं। फिर मसाले के साथ टॉस करने के बाद ना मैं अभी एक हरी मिर्च डाल रही हूँ और आप चाहे ना इसमें एक आधी नींबू भी डाल सकते हैं एक चटपटा सा टेस्ट के लिए। फ़िलहाल मैं नींबू यूज़ नहीं कर रही हूँ, लेकिन आप चाहे तो ज़रूर इसे यूज़ कर सकते हैं। तो मैं अभी प्लेट इसको ढक रही हूँ और दो से तीन मिनट इसे फ्राई करेंगे ताकि एक हल्का सा क्रंचीनेस भी फील हो।
दो मिनट के बाद देखते हैं हमारे आलू थोड़ा सा फ्राई होने लग गया है, जैसे मसालों के साथ मसाले की भी कलर चेंज होने लग गया है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसमें kasrumethi को ऐड करूँगी और साथ ही साथ जो पुदीना के पत्ते हमने लिए थे ढेर सारे, उसको भी ऐड कर लेंगे और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मैं उसे वापस ना दो मिनट ढक के फ्राई करूँगी ताकि जो हमारी पुदीना पत्ता और kasrumethi के जो फ्लेवर है वो हमारी सब्जी में आए। ये देखिए दो तीन मिनट फ्राई करने के बाद हमारी जो पुदीना पत्ता है ना वो सॉफ्ट होने लग गया है बिल्कुल, और सब्जी भी हमारी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ़ करना है और गर्मा गर्म उसका प्लेटिंग कर देते हैं।
सो गाइस, आज की हमारी mint potato वाली रेसिपी बन के बिल्कुल तैयार है। बहुत ही आसान से और कम वक्त में बन के तैयार हो गया। अगर आपके पास बॉयल potato है तो पाँच मिनट लगता है बस ये रेसिपी को बनाने के लिए। आप इसे रोटी और राइस दोनों के साथ सर्व कर सकते हैं। भले ये सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन इसकी जो टेस्ट है ना, सच में दोस्तों बहुत ही अमेजिंग। कहते हैं ना, छोटा पैकेट एंड बड़ा धमाका, लाइक दिस। आप भी एक बार इसे बनाइए, बच्चों को तो वैसे बहुत पसंद आती है रेसिपी। तो फिर आज की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए ना भूले। बेल आइकन को हिट करके ऑल पे सिलेक्ट कर लेना ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्दी पहुंच सके। फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।